Hello friends, welcome my YouTube channel. Friends, आज के वीडियो में हम टॉप थर्टी क्वेश्चन प्रजनन तंत्र के यानी कि रिप्रोडक्शन सिस्टम से डिस्कस करेंगे। और देखिए, ये सभी क्वेश्चन किसी न किसी एग्जामों में रिपीट हुए हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जामों में भी रिपीट होंगे, हंड्रेड परसेंट संभावनाएं हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। फ्रेंड्स, मैं हमेशा इस चैनल पे जीके Gs जनरल अवेयरनेस और सभी एग्जाम्स के एनालिसिस और सभी एग्जाम से जो भी ऑफिशियल नोटिस आते हैं सबका वीडियो के थ्रू मैं इन सब पे इस चैनल पे अपलोड करता रहता हूँ। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन का निशान यानी घंटे का, उसे भी क्लिक करके ऑल का ऑप्शन जरूर सेलेक्ट करें, ताकि जब भी हम कोई अगली वीडियो अपलोड करें उसका अपडेट सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन। और देखिए, वीडियो के लास्ट में क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा, उसका आंसर आपको हमें कमेंट में देना होगा, तो बने रहिएगा हमारे साथ। और इन सभी क्वेश्चन का अगर आपको पीडीएफ प्राप्त करना है तो मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा कहां से आपको पीडीएफ मिलेगा। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, ओके। सभी के सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन है, वह प्रक्रम जिसके माध्यम से जीव अपनी संख्या में वृद्धि करता है उसे क्या कहते हैं? तो वह प्रक्रम जिसके माध्यम से जीव अपनी संख्या में वृद्धि करता है उसे प्रजनन कहते हैं, यानी कि रिप्रोडक्शन। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। पुरुष के सेक्स हार्मोन को क्या कहते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो पुरुषों के सेक्स को हार्मोन को क्या कहते हैं? टेस्टोस्टेरोन। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए, पुरुषों के अगर सेक्स हार्मोन की बात करें तो पुरुषों के सेक्स हार्मोन एक ही होता है जो कि टेस्टोस्टेरोन है। बात करें हम स्त्रियों की यानी कि फीमेल में, तो कितने सेक्स हार्मोन होते हैं? तो दो सेक्स हार्मोन होते हैं, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन, जैसा कि आप ऑप्शन बी और सी में देख पा रहे हैं। तो ये तो पुरुषों के लिए हो गया और ये फीमेल के लिए हो गया, ये आपको दोनों याद रखना है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन, महिलाओं के सेक्स हार्मोन को क्या कहते हैं? तो अभी मैंने आपको बताया महिलाओं के दो सेक्स हार्मोन होते हैं, एस्ट्रोजन और progesterone. Option number C correct answer हो जाएगा, उपरोक्त तो दोनों। और अभी मैंने आपको बताया कि पुरुषों के सेक्स हार्मोन को क्या कहते हैं, टेस्टोस्टेरोन, ओके। तो तीनों ही आपको याद रखना है। देखिए, यहाँ पे एक और क्वेश्चन बनता है महिलाओं के सेक्स हार्मोन को। यहाँ पे तो मैंने आपको बताया महिलाओं के सेक्स हार्मोन को एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन कहते हैं, तो option number C correct answer हो जाएगा। एक और क्वेश्चन बनता है, जब अगर आप एसएससी सीजीएल या फिर ऊंचे लेवल के एग्जाम दे रहे हैं, एक और क्वेश्चन बनता है महिलाओं की जब देखिए डिलीवरी होती है यानी बच्चा पैदा होने का समय होता है, तब एक हार्मोन रिलीज होता है जो कि गर्भाशय को ढीला करता है, बच्चा पैदा करने के लिए आ, वो लाभदायक है, यानी कि वो ज़रूरी होता है। तो बच्चा पैदा करने के समय वो, वो हार्मोन रिलीज होता है, उसका नाम है रिलैक्सिन। ये आपको ध्यान देना है, रिलैक्सिन हार्मोन। तो ये भी आपको याद रखना है। बहुत ज़्यादा जब डिटेल में पूछा जाएगा क्वेश्चन तो ये पूछा जा सकता है। डायरेक्टली आपसे पूछा जाएगा महिलाओं के सेक्स हार्मोन को क्या कहते हैं, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन। और इसके अलावा जब डिटेल में आपसे पूछा जाए कि डिलीवरी के समय यानी कि बच्चा पैदा होने के समय कौन सा हार्मोन रिलीज होता है महिलाओं में, तो रिलैक्सिन हार्मोन रिलीज होता है। तो ये तीनों ही आपको याद रखना है, ओके।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य में किसमें कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं? तो मनुष्य में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं? तो देखिए तेईस जोड़े, अगर हम बात करें संख्या में तो छियालीस, यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। मनुष्य में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं? फोर्टी सिक्स या फिर तेईस जोड़ी, ये आपको याद रखना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, मासिक धर्म यानी कि मेंस्ट्रुएशन के स्थायी रूप से बंद हो जाने को क्या कहा जाता है? तो मासिक धर्म यह फीमेल में एक प्रक्रिया होती है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, रजोनिवृत्ति या फिर मेनोपॉज। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, स्त्रियों में साधारणतया प्रत्येक दिन, प्रत्येक किस दिन मासिक धर्म होता है? तो ये गैपिंग की बात की गई है, कितने दिन के बाद मासिक धर्म शुरू होता है? तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, अट्ठाईसवें दिन, यानी कि प्रत्येक अट्ठाईसवें दिन मासिक धर्म शुरू होता है। तो ये आपको ध्यान देना है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गर्भाशय में शिशु के विकास की जानकारी हेतु तो किसका प्रयोग किया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो प्रेग्नेंट महिला की जो शिशु होता है माँ के पेट में, तो गर्भाशय में शिशु का विकास ग्रोथ हो रहा है कि नहीं, इसकी जानकारी के लिए डॉक्टर किसका प्रयोग करते हैं? अल्ट्रासाउंड का। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि अल्ट्रासाउंड में किस रे का प्रयोग किया जाता है, ये आपको बताना है कमेंट में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्त्रियों की नसबंदी को क्या कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, स्त्रियों और पुरुषों से संबंधित। तो स्त्रियों की नसबंदी को क्या कहा जाता है? ट्यूबेक्टॉमी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात करें वहीं अगर पुरुषों की, कि पुरुषों की नसबंदी को क्या कहा जाता है। देखिए नसबंदी जो होता है कि या स्त्रियों या फिर पुरुषों की, तो अगर स्त्रियों की नसबंदी हो जाए तो वो महिला किसी बच्चे को जन्म नहीं दे सकती, या फिर पुरुषों के जन्म हो जाए तो वो वो पुरुष कभी पिता नहीं बन सकता। तो ये आपको याद रखना है। तो स्त्रियों की नसबंदी को ट्यूबेक्टॉमी कहा जाता है और पुरुषों की नसबंदी को वैसेक्टॉमी कहा जाता है। तो ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, पुरुषों की नसबंदी को क्या कहा जाता है? तो अभी मैंने आपको बताया पुरुषों की नसबंदी को वैसेक्टॉमी और महिलाओं के यानी फीमेल में ट्यूबेक्टॉमी, तो दोनों ही आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुरुषों में कितनी जोड़ी वृषण यानी कि टेस्टिस पाया जाता है? तो पुरुषों में कितनी जोड़ी वृषण यानी टेस्टिस पाया जाता है? जोड़ी में पूछा गया है तो एक जोड़ी, अगर संख्या में आपसे पूछा जाए तो दो, यहाँ पे जोड़ी में पूछा गया है तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, एक जोड़ी टेस्टिस पाया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, महिलाओं में कितने जोड़े अंडाशय पाए जाते हैं? तो यहाँ पे भी जोड़ी की बात की गई है, तो महिलाओं में कितने जोड़ी अंडाशय यानी कि ओवा पाया जाता है? तो एक जोड़ी पाया जाता है और संख्या में पूछे तो दो, option number A correct answer. Next question, मानव में निषेचन यानी कि फर्टिलाइजेशन की क्रिया कहाँ पर संपन्न होती है? तो मानव में निषेचन यानी कि फर्टिलाइजेशन की क्रिया कहाँ पर संपन्न होती है? तो option number C correct answer हो जाएगा, उपयुक्त दोनों यानी कि अंडवाहिनी और फेलोपियन नली दोनों में। तो ऑप्शन नंबर सी, या फिर देखिए दोनों एक ही नाम है, अंडवाहिनी को या फिर इंग्लिश में आप फेलोपियन नली भी बोल सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, महिलाओं में जन्म महिलाओं में जन्म का समय निषेचन के बाद कितने समय का होता है? तो महिलाओं में जन्म का समय निषेचन के बाद कितने दिन का होता है? दो सौ छाछठ दिन या फिर अड़तीस सप्ताह, ये आपको ध्यान देना है, दो सौ छाछठ दिन या फिर अड़तीस सप्ताह। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, उपयुक्त दोनों।
Next question most important question है, कई बार ये एग्जाम में पूछा गया है, गर्भकाल के प्रथम दो सप्ताह को क्या कहते हैं? तो गर्भकाल के प्रथम दो सप्ताह को क्या कहते हैं? पूर्व भ्रूणीय अवस्था या फिर प्री एम्ब्रियोनिक स्टेज। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, उपरोक्त दोनों। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, गर्भकाल के तीसरे महीने से जन्म तक के समय को क्या कहा जाता है? तो गर्भकाल के तीसरे महीने से जन्म तक के समय को क्या कहा जाता है? भ्रूण काल या फिर इंग्लिश में बोले तो फोक्टल पीरियड। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। गर्भकाल के तीसरे महीने से जन्म तक के समय को क्या कहा जाता है? भ्रूण काल। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, मादा जनन पथ में पहुंचने के पश्चात मानव शुक्राणु अपनी निषेचन क्षमता कितने समय के लिए सुरक्षित रखते हैं? तो मादा मादा जनन पथ में पहुंचने के पश्चात मानव का जो शुक्राणु होता है अपनी निषेचन क्षमता के लिए कितने समय के लिए सुरक्षित रहता है? अड़तालीस से बहत्तर घंटे तक। Option number A correct answer. Next question, मानव भ्रूण यानी कि ह्यूमन एम्ब्रो का हृदय कब स्पंदन करने लगता है? तो मानव भ्रूण यानी कि ह्यूमन ह्यूमन एम्ब्रो का हृदय कब स्पंदन करने लगता है? अपने परिवर्धन के चौथे सप्ताह में। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा तरल भ्रूण को नम बनाए रखने, बाहरी दबाव तथा धक्कों इत्यादि से सुरक्षा रखता है? तो जो भ्रूण होता है वो बाहरी दबाव या फिर उसके सेफ्टी के लिए, सुरक्षा के लिए कौन सा तरल जो होता है उसके उसकी सुरक्षा रखता है? तो option number A correct answer हो जाएगा उल्व, या फिर हिंदी इसे इंग्लिश में बोलिए दूसरा नाम होता है एमनियान। तो option number C correct answer हो जाएगा उपरोक्त दोनों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बच्चे के लिंग का निर्धारण किसके गुणसूत्र के द्वारा होता है? तो बच्चे के लिंग का निर्धारण किसके गुणसूत्र के द्वारा होता है? तो पिता के गुणसूत्र के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। बच्चा पैदा होता है लड़की या फिर लड़का, वो बच्चे के पिता के गुणसूत्र पर निर्भर करता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा पिता के। यहाँ पे आप करेक्ट कर लीजिएगा, इनमें से कोई नहीं, पिता होगा यहाँ पे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमनियोसेंटेसिस के द्वारा क्या पता करते हैं? तो एमनियोसेंटेसिस के द्वारा क्या पता करते हैं? भ्रूण के लिंग को। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। भ्रूण में बच्चा अब स्त्री है या फिर पुरुष यानी लड़का है या फिर लड़की, उसके लिंग का निर्धारण कैसे किया जाता है? तो डॉक्टर्स पता लगाते हैं एमनियोसेंटेसिस से। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम परखनली शिशु का क्या नाम था? तो प्रथम परखनली शिशु का क्या नाम था? ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा लुइस। कई बार एग्जाम में पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, परखनली शिशु में क्या होता है? तो परखनली शिशु में क्या होता है? विकास तो उसका इंटरनल होता है लेकिन निषेचन बाहर होता है। तो ये option number C correct answer हो जाएगा, उपरोक्त दोनों। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, मुख से लेने वाले गर्भ निरोधक गोलियां किसका निरोध करते हैं? तो किसका निरोध करते हैं? Option number B correct answer हो जाएगा अंडोत्सर्जन। Option number B correct answer. Next question, गर्भाशय से अंडों का निकलना क्या कहलाता है?
तो क्या कहलाता है? ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, अंडोत्सर्ग। इंग्लिश में बोलते ओवुलेशन, ये आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भ्रूण के विकास के लिए किस अंग के द्वारा खाद्य की पूर्ति की जाती है? तो भ्रूण के विकास के लिए किस अंग के द्वारा खाद्य की पूर्ति की जाती है? बीजांडसन द्वारा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, युग्मक कोशिकाओं का निर्माण क्या कहलाता है? तो युग्मक कोशिकाओं का निर्माण क्या कहलाता है? युग्मक जनन। Option number A correct answer. Next question, नर प्रजनन कोशिका को क्या कहते हैं? तो नर प्रजनन कोशिका को क्या कहते हैं? शुक्राणु, या फिर इंग्लिश में बोले तो स्पर्म, ये आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, मादा प्रजनन कोशिका को क्या कहते हैं? तो मादा प्रजनन कोशिका को अंडा कहते हैं। Option A correct answer. English में बोले तो ओवा, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रजनन का पहला चरण क्या होता है? तो प्रजनन का पहला चरण युग्मक जनन होता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर में आनुवंशिकता की इकाई को क्या कहते हैं? तो मानव शरीर में आनुवंशिकता की इकाई को क्या कहते हैं? Gene. Option number C correct answer. जैसे कि ये माता पिता के कुछ लक्षण बेटे में या फिर उसके बच्चे में लक्षण ट्रांसफ़र होते रहते हैं, तो ये जीन के द्वारा होता है। तो ये आनुवंशिकता की इकाई है जीन, ये आपको याद रखना है। तो सभी के सभी क्वेश्चंस पूरे हो गए। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको हमें कमेंट में देना है। मानव शरीर में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं? तो मानव शरीर में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं आपको बताना है, छियालीस, ट्वेंटी थ्री, फोर्टी सेवन या फिर फिफ्टी। इसका आंसर आप हमें कमेंट में जरूर दीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आई हो तो जरूर से वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल को चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन का निशान यानी घंटे का, उसे भी क्लिक करके ऑल का ऑप्शन जरूर सेलेक्ट करें, ताकि जब भी हम कोई अगली वीडियो अपलोड करें उसका अपडेट सबसे पहले आपको मिले। और हाँ, इन सभी क्वेश्चन का अगर आपको पीडीएफ प्राप्त करना है तो आप हमारा Telegram group ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram group का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगली वीडियो का अपडेट पाने के लिए। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। Have a nice day.